दिसंबर 2020 में हमने अल्मोड़ा में एक Kalateet Kaushal का सेंटर खोला है। इस क्षमता संवर्धन केंद्र या कैपेसिटी बिल्डिंग सेंटर में हम स्टूडेंट्स को कई सारी फील्ड्स में प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग की अपॉर्चुनिटी देने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे डिजिटल स्किल्स के ऊपर, रोबोटिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, आईओटी इस किस्म की फील्ड्स के ऊपर, कंप्यूटर कोडिंग या यंगर स्टूडेंट्स के लिए basic computer literacy and computational thinking. Centre में हम लाइब्रेरी और लर्निंग फैसिलिटीज़ भी उपलब्ध करा रहे हैं और साथ ही हम सेंटर में face to face classes, workshops और वीडियो कॉन्फ्रेंस से रिमोट क्लासेस भी ले रहे हैं। हमारा एक इनिशिएटिव यहाँ था कि हमने ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स का एक सर्वे किया, जहाँ हम जानना चाहते थे कि उनकी मेंटरिंग नीड्स क्या हैं, करियर काउंसलिंग के ऊपर उनको किस किस्म का गाइडेंस जो है वो हेल्प करेगा। इस सर्वे में हमारा एक सवाल था कि आपकी एस्पिरेशन क्या है, आप बनना क्या चाहते हो। जैसा और जगह भी नज़र आता है, अधिकतर स्टूडेंट्स ने कहा कि वो या तो गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं, या वो टीचिंग में जाना चाहते हैं, या वो सिविल सर्वेंट बनना चाहते हैं। टीचर बनने में, प्रोफेसर बनने में, सिविल सर्वेंट बनने में, गवर्नमेंट जॉब में कोई बुराई नहीं है, पर जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात है वो है कि क्या आपने जो भी आपकी फील्ड ऑफ स्टडी था उसमें आपने रिसर्च करी कि वहाँ पर किस किस्म की और नई नौकरियाँ निकल रही हैं, किस किस्म से ट्रेंड्स और टेक्नोलॉजी जो हैं वो उस फील्ड को बदल रहे हैं। तो इस वीडियो में मैं करियर चॉइसेस के ऊपर कुछ आपके साथ जानकारी शेयर कर रहा हूँ। जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है वो है कि जब आप अपने करियर के बारे में सोचते हैं तो आपको अपने ऑप्शंस को नैरो फ्रेम नहीं करना चाहिए। नैरो फ्रेम का मतलब है, जैसे मैंने कहा कि अगर आपको विकल्प ऑल्टरनेट ही केवल ये नज़र आते हैं कि आप गवर्नमेंट जॉब चाहते हो या टीचिंग में जाना चाहते हो, तो शायद आपने आप, आप बिग पिक्चर जो है उसको मिस कर रहे हो। और जिस किस्म से टेक्नोलॉजी और इमर्जिंग ट्रेंड्स आजकल हर फील्ड को बदल रहे हैं, हो सकता है कि आप अगर नैरो Framing कर रहे हो तो आप कोई बहुत एक्साइटिंग अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में जानकारी नहीं रखते हो। तो ये जानकारी कैसे आप पा सकते हो, हम इस पे एक नज़र डालते हैं। तो ये समझाने के लिए मैं बॉटनी का एग्जाम्पल ले रहा हूँ, क्योंकि इस सर्वे में एक एमएससी बॉटनी की स्टूडेंट ने कहा था कि वो प्रोफेसर बनना चाहती है। तो मैं केवल ये दिखा रहा हूँ कि प्रोफेसर बनने में कोई दिक्कत नहीं है, पर अगर आप बॉटनी फील्ड के बारे में रिसर्च करेंगे तो आपको जानकारी मिलेगी कि कितना कुछ नया हो रहा है और शायद आपको वो चीज़ें ज़्यादा एक्साइटिंग लगें। तो इस रिसर्च के लिए आप, आप ऑफ कोर्स गूगल में जाके सर्च कर सकते हैं, बट जब हम जॉब्स के बारे में बात कर रहे हैं तो हम थोड़ी ज़्यादा फोकस्ड रिसर्च कर सकते हैं on a website like LinkedIn.
तो मैं LinkedIn में जाके कि यहाँ पे कह रहा हूँ बॉटनी इन जॉब्स। तो बॉटनी इन जॉब्स को जब मैं सर्च करता हूँ तो यहाँ पे LinkedIn में आप उसके बाद कोई ज्योग्राफिकल लोकेशन भी डाल सकते हैं। तो ऑफ कोर्स आप नौकरी इंडिया में ढूंढ रहे हैं, पर इस वक्त हम नौकरी नहीं ढूंढ रहे हैं, हम बॉटनी की फील्ड में नया क्या हो रहा है ये जानना चाहते हैं। इसलिए मैं जानबूझ के कोई और कंट्री रख रहा हूँ। आप अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, सिंगापुर कोई भी रख सकते हैं, मैं अभी यूनाइटेड किंगडम रख रहा हूँ। तो यूनाइटेड किंगडम में जब मैं हूँ तो मुझे यहाँ पे बॉटनी में यूनाइटेड किंगडम में किस किस्म की जॉब्स हैं इसका एक सेंस मिलता है। तो जैसे सबसे पहली ये जॉब है, ये है एक प्रोजेक्ट मैनेजर की on in a company called Vertical Future. और ये जो वर्टिकल फ्यूचर कंपनी है ये कह रहे हैं कि they are a London based vertical farming technology company. तो ये जो वर्टिकल फार्मिंग है, यानी कि बिल्डिंग के अंदर फार्मिंग करना इन अ कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट, जहाँ पे कि कंप्यूटर्स और सेंसर्स और लाइट्स इत्यादि लगाकर हम uh, जो एनवायरनमेंट है उसको कंट्रोल करते हैं, ये एक इमर्जिंग ट्रेंड है क्योंकि उन जगहों में जहाँ पर कि फार्मिंग लैंड की कमी है, जैसे सिंगापुर, वहाँ पर वर्टिकल फार्मिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती जा रही है। तो जब आप इस किस्म से सर्च कर रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए कि आपको नोट्स बनाने चाहिए। तो जैसे अगर आपको वर्टिकल फार्मिंग के बारे में ज़्यादा नहीं पता है तो मैं यहाँ कह रहा हूँ कि मैं बॉटनी की जॉब्स के बारे में रिसर्च कर रहा था और मुझे पता चला कि वर्टिकल फार्मिंग एक चीज़ होती है और मैं बाद में जाके इसको गूगल करके इसके बारे में और जानकारी ले सकता हूँ। तो इसी तरीके से अगर फिर मैं आगे और देखता हूँ तो प्रोजेक्ट मैनेजर की जॉब के बाद यहाँ पे एक और जॉब है लैंडस्केप आर्किटेक्ट की, यानी कि बॉटनी करने के बाद आप एक प्रोफेशनल लैंडस्केप आर्किटेक्ट बन सकते हैं। एक और जॉब है इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी कंसल्टेंट की। तो बायोडाइवर्सिटी जो है, अगेन अगर आप ट्रेंड्स के साथ अपनी जॉब्स को मैप करेंगे तो जो ट्रेंड है वो है कि because of climate change, because of global warming, issues like clean energy और बायोडाइवर्सिटी, ये चीज़ें बहुत इंटरेस्टिंग हैं। इनमें बहुत इन्वेस्टमेंट्स होंगी आने वाले सालों में, यानी कि इनमें बहुत सारी नई नौकरियां भी होंगी। तो अगर मैं ये इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी कंसल्टेंट की नौकरी के बारे में फिर मैं जानना चाहता हूँ कि किस किस्म की qualifications चाहिए मुझे, किस किस्म का एक्सपीरियंस चाहिए, किस किस्म की skills चाहिए। तो यहाँ पर जब मैं यहाँ मैं क्विकली स्कैन कर रहा हूँ वीडियो छोटा रखने के लिए, जब आप रिसर्च करो तो आपको बहुत ध्यान से पढ़ना चाहिए इन सब चीज़ों को। तो यहाँ पर हम ये फॉर एग्जांपल ये कह रहे हैं कि फील्ड बेस्ड इकोलॉजी रिसर्च, तो ये एक स्किल है कि आपको आपके पास फील्ड बेस्ड रिसर्च का एक्सपीरियंस है कि नहीं है। फिर ये आगे कह रहे हैं कि Knowledge of knowledge of international conservation frameworks in policies such as C I T E S and I U C N. तो जैसे आई you C N जो है वो एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है कंजर्वेशन के ऊपर। तो मैं यहीं से अगर मुझे ये नहीं पता है और मैं बॉटनी का स्टूडेंट हूँ तो मैं अपने नोट्स में ऐड कर रहा हूँ कि मुझे इन, इस चीज़ के बारे में रिसर्च करनी चाहिए कि ये कंजर्वेशन फ्रेमवर्क्स क्या हैं। फिर हम आगे जाके यहाँ पे ये कह रहे हैं कि financial lending standard such as these, तो अगेन इनको भी सर्च करके अपनी रिसर्च में लिख लीजिए और आप इनको बाद में गूगल में जाके इनके बारे में अपनी नॉलेज बिल्ड कर सकते हैं। और फिर वैसे ही वो कह रहा है कि a good understanding of the concept of biodiversity offset design. तो अगेन अगर आपको पता नहीं है कि बायोडाइवर्सिटी ऑफसेट डिज़ाइन क्या होता है तो आप यहाँ पर नोट कर लीजिए और बाद में इसको गूगल कीजिए। फिर हम यहाँ पे अगर देखेंगे कि ये कह रहे हैं कि मेन इसमें काम क्या होगा, तो ये पढ़ना ज़रूरी है because ये पढ़ के आपको एक आइडिया मिलता है कि अगर आप day in and day out ये नौकरी करेंगे पाँच सात दस साल के लिए तो क्या आप ये काम करना एंजॉय करेंगे कि नहीं करेंगे। तो इसी तरीके से आप फिर अगर मैं और यहाँ पे देख रहा हूँ बायोडाइवर्सिटी कंसल्टेंट के बाद एग्रोनॉमिस्ट की जॉब है, तो एग्रोनॉमिस्ट आई इमेजिन इसका मतलब होगा एग्रीकल्चरल इकोनॉमिस्ट। आप सबसे पहले तो अपनी नोट्स में ये लिख लीजिए कि आपको पता करना है कि एग्रोनॉमिस्ट होता क्या है। तो इसी तरीके से आप यहाँ पर और जॉब्स देख सकते हैं, आप यहाँ जाके लोकेशन बदल सकते हैं। इस तरीके से अगर मैं चार पांच डिफरेंट लोकेशंस को सर्च करूंगा, मेरी नॉलेज जो है अपनी फील्ड के बारे में डीपन होने लगेगी। LinkedIn पे आप नॉट ओनली अपनी फील्ड की जॉब्स को सर्च कर सकते हो, अगर आप यहाँ पे सर्च करना शुरू करोगे तो वो कह रहा है botany in jobs, botany in people and botany in groups. तो बॉटनी इन पीपल से आपको मिलेंगे वो लोग जो कि इस फील्ड में स्पेशलाइज करते हैं और आप उनसे LinkedIn के थ्रू कनेक्ट हो सकते हो। तो यहाँ पे अगर मैं बॉटनी इन ग्रुप्स में जा रहा हूँ तो ये LinkedIn में वो ग्रुप्स हैं जो कि सेंटर्ड हैं अराउंड इंटरेस्ट इन बॉटनी। तो अगर आप यहाँ पे आ, मैं स्क्रॉल थ्रू कर रहा हूँ तो मुझे जैसे फॉर एग्जांपल ये दिख रहा है department of botany Aligarh Muslim University Aligarh. तो अगर आप इंडियन कॉन्टेक्स्ट में जानना चाहते हैं तो हो सकता है कि आप LinkedIn ज्वाइन करके इस ग्रुप को एक रिक्वेस्ट भेजिए कि आप ये इनका ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं और क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, तो हो सकता है कि वो आपको एक्सेप्ट कर लें और फिर आपको एक, आप एक Communities of Practice जिसे कहते हैं कि जो बॉटनी के अराउंड जो शेयर्ड इंटरेस्ट रखते हैं उनकी जो Communities of Practice है आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। वैसे ही जैसे फोरेंसिक बॉटनी है, अगर आपको यही नहीं पता कि फोरेंसिक बॉटनी होता क्या है तो अगेन आपको सबसे पहले तो अपनी रीडिंग लिस्ट जो आप बना रहे हो उसमें नोट कर लेना चाहिए कि ये फर्दर रिसर्च के एरियाज हैं, और अगर आपको ये इंटरेस्टिंग फील्ड लगती है तो आप फिर इसके बारे में और ज़्यादा जानकारी हासिल कर सकते हो। तो LinkedIn एक तरीका है पता करने का। उसी तरीके से अगर आप और जॉब्स की वेबसाइट पे जाओ जैसे नौकरी डॉट कॉम, और नौकरी डॉट कॉम पे जाके मैं कहता हूँ बॉटनी, बॉटनी में जॉब्स या बॉटनी में इंटर्नशिप्स, तो मुझे फिर यहाँ पे आइडिया मिलेगा कि किस किस्म की जॉब्स अवेलेबल हैं और उन जॉब्स को जाके अगर मैं देखूँगा तो मुझे समझ में आएगा कि वो जो जॉब है क्या वो मुझे इंटरेस्ट करती है, और अगर मुझे वो जॉब इंटरेस्ट करती है तो उसमें आ, क्या qualification रिक्वायर्ड है, किस किस्म का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है, एटसेट्रा। Not only कि आप जॉब वेबसाइट पर जा सकते हो, इवन जितने सोशल मीडिया हैं उन सोशल मीडिया को आप यूज़ कर सकते हो टू डीपन योर नॉलेज. तो जैसे मैं फेसबुक में जाके मैंने बॉटनी सर्च किया है तो मुझे यहाँ पे बॉटनी के इतने सारे ये ग्रुप्स मिल रहे हैं, botany professors and students, mycology, botany every day. तो अगेन आप यहाँ जाके पढ़ सकते हो कि ये ग्रुप किसके बारे में है, ये ये प्राइवेट ग्रुप है कि पब्लिक ग्रुप है, और आप फिर इन Communities of Practice के मेंबर बनकर पता कर सकते हो कि इस फील्ड में और नया क्या हो रहा है। टू सम अप, आपका जो भी सब्जेक्ट ऑफ स्टडी है, जब आप उसमें नौकरी के बारे में सोच रहे हो तो आपको अपनी ऑप्शंस नैरो फ्रेम नहीं करनी चाहिए, पहले एक बहुत ब्रॉड फ्रेम से देखना चाहिए। और इसके लिए आप LinkedIn या जॉब साइट्स में जाकर जो भी आपकी फील्ड ऑफ स्टडी है उसको स्कैन करके ये पता कर सकते हो कि वहाँ पे किस किस्म की नई जॉब्स आ रही हैं। ये करना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में जो जो सिलेबस है वो करंट इंडस्ट्री में डिमांड किस चीज़ की है उससे अलाइन नहीं होता। तो अगर आप इस किस्म की जब सर्च करते हो तो आपकी अपनी समझ गहरी होती है कि आप जिस भी फील्ड में आप पढ़ रहे हो उस फील्ड में नया क्या हो रहा है, किस किस्म की नई जॉब्स आ रही हैं, उनके लिए किस किस्म की qualifications चाहिए, और अपनी नॉलेज और गहरी करने के लिए आप फिर उस फील्ड में प्रोफेशनल से बातचीत कर सकते हो, जो कि आप या तो अगर आप जानते हो किसी को तो उनसे बात कर सकते हो, या फिर आप सोशल मीडिया में जाके उस फील्ड में जो Communities of Practice हैं जैसे LinkedIn में या फेसबुक में, आप वहाँ जाके उसके मेंबर बन सकते हो, उनको फॉलो कर सकते हो ताकि आपको आपकी समझ जो है वो गहरी हो। और इस किस्म की रिसर्च करने से आप एक बात तो ये समझ में आती है कि उस फील्ड में नया क्या हो रहा है, और फिर उस नई एरिया में काम करने के लिए आपको किस किस्म की qualification, skills, एक्सपीरियंस इत्यादि चाहिए।